नया सत्र 2 मई से शुरू होगा। जी हाँ मेरे प्यारे बच्चों, यदि आप झारखंड बोर्ड से हो और आपका पढ़ाई कब से स्टार्ट होने वाला है आपके स्कूल में, आपके मन में बहुत सारे ऐसे सवाल आ रहे होंगे, आपने एग्ज़ाम दे दिया होगा, चाहे आप वन से लेके ट्वेल्थ तक का कोई भी छात्र छात्राएँ हैं, ठीक है, सभी का सभी एग्ज़ाम हो चुका है। अभी जो हाल फिलहाल में वन से सेवन तक का कंप्लीट हुआ दो अप्रैल को, इससे पहले जो है क्लास एट को 16 मार्च को हुआ था, उससे पहले एक मार्च दो मार्च को नाइन्थ क्लास का हुआ था और उससे पहले टेंथ और ट्वेल्थ वाले बच्चों का हुआ था, उससे के बीच में आप लोग का एलेवेंथ का हुआ था। मतलब ये सारे क्लास का एग्ज़ाम ख़त्म हो गया। लेकिन अब जो है पढ़ाई आपका कब से स्टार्ट होगा, जो बैचेज है 2024 और 25 का, ठीक है, ये आपके स्कूल में कब पढ़ाया जाएगा, कब से स्टार्ट होगा। बहुत सारे स्कूलों में नाइन टेंथ का पढ़ाई स्टार्ट हो चुका है, भले रिजल्ट आया नहीं या नहीं आया, लेकिन बहुत सारे स्कूलों में नहीं हुआ है। जब तक अभी नोटिस नहीं आएगा, जब तक आपका सिलेबस अच्छे तरीके से नहीं आएगा, तब तक पढ़ाई स्टार्ट हुआ नहीं है, बस पीछे वाले बस यूँ ही दोहराया जा रहा है। तो मेरे प्यारे बच्चों, आपके लिए ऑफिशियल नोटिस आ चुका है कि दो मई से, दो मई से अभी क्या चल रहा है, अप्रैल चल रहा है, अप्रैल खत्म होते ही दो मई से आप लोग का रेगुलर बेसिस पे पूरा का पूरा पढ़ाई स्टार्ट हो जाएगा। जिस तरीके से देखिए, पहले क्या था, कोरोना बीच में चल रहा था, कोरोना कोरोना के कारण क्या हो रहा था कि आपका जो सत्र था, ठीक है, सेशन था, वो लेट से चल रहा था। लेकिन इस बार जो है उसको मेकअप करने के लिए यहाँ पे दो मई से स्टार्ट हो रहा है। भले ही स्टार्ट जो हो जाना चाहिए, इसको कब से स्टार्ट होना चाहिए, अप्रैल से, वन अप्रैल से ये होता है, क्या बोलते हैं उसको, फाइनेंशियल ईयर, ठीक है, वो एक अप्रैल से इकतीस मार्च तक चलता है। तो यही अप्रैल से पंद्रह अप्रैल या बीस अप्रैल से स्टार्ट हो जाना चाहिए, लेकिन थोड़ा लेट है तो अभी भी लेट है, तो ये दो मई से रेगुलर बेसिस पे आप लोग का पढ़ाई स्टार्ट हो जाएगा। चलिए देखते हैं क्या क्या लिखा गया है, क्या बोला गया है कि जिले के सभी चौदह सौ छप्पन प्रारंभिक स्कूलों में इस नए वर्ष नए सत्र 2024 की शुरुआत दो मई से होगी, ठीक है। वर्ष 2020 में कोरोना फैलने के बाद सत्र नियमित और समय पर शुरू नहीं किया गया था, ठीक है। पिछले दो सालों से क्या हो रहा था, नियमित रूप से सही टाइम पर स्टार्ट नहीं हुआ था। आठवीं बोर्ड की परीक्षा मार्च के अंत में हुई है। रिजल्ट अप्रैल में झारखंड अधिविद्य परिषद जारी करेगा, ठीक है। रिजल्ट जो है झारखंड अधिविद्य जो जैक है वो जारी करेगा। कक्षा एक से सात तक की वार्षिक परीक्षा दो से चार अप्रैल के बीच संपन्न हो गई है। बिल्कुल दो से चार अप्रैल के बीच जो एक से लेकर सेवन तक के जो छात्र छात्राएं हैं उनका एग्ज़ाम अबर ही अबर हुआ है, ठीक है। इसमें 1.50 लाख अधिक विद्यार्थी परीक्षा शामिल हुए। परीक्षा संपन्न के साथ ही 5 अप्रैल से जिले के सभी 124 संकुल संसाधन केंद्र स्तर पर कॉपी का मूल्यांकन शुरू है। इसमें एक स्कूल दूसरे स्कूल को आपस में परीक्षा कॉपी बांटकर मूल्यांकन कार्य को पूरा करेंगे। मतलब कि जो आपका जो चेकिंग हो रहा है, पेपर का चेकिंग, वो क्या है, एक डिस्ट्रिक्ट से दूसरा डिस्ट्रिक्ट या फिर एक स्कूल से दूसरे स्कूल में दिया जा रहा है और वहाँ से वहाँ से आप लोग का जो है कॉपी चेकिंग हो रहा है, ठीक है। 20 अप्रैल तक पूरा होगा, वही कक्षा एक से सातवीं तक का रिजल्ट, ठीक है, रिजल्ट सहित विद्यार्थियों का मूल्यांकन कार्य संबंधी पूरा डेटा ई वा विद्या वाहिनी के पोर्टल पर डालने का काम 29 अप्रैल तक पूरा किया जाएगा। मतलब 29 अप्रैल तक जो है वन से सेवन तक के जो छात्र छात्राएँ दिए हैं एग्जाम, ठीक है, उनका जो है 29 अप्रैल तक का जो है पोर्टल पे डाल दिया जाएगा। कौन सा पोर्टल? विद्या वाहिनी पोर्टल पे, ठीक है। अब आगे देखते हैं और भी क्लास यहाँ पे जो क्लास नाइन्थ के छात्र हैं, एट के छात्र हैं, एलेवेंथ और ट्वेल्थ के, टेंथ के छात्र हैं, ठीक है, उनका भी सेशन जो है ये दो मई से स्टार्ट हो जाएगा। बहुत सारे स्कूलों में हो गया होगा और बहुत सारे स्कूलों में बाकी है। तो दो, दो मई से ऑफिशियल, ठीक है, अगर नहीं भी हुआ होगा तो दो मई से आपके ऑफिशियल नोटिस आ गया है कि दो मई से आप लोग का स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। और भी यहाँ पे देख सकते हैं ये चीज़ लिखा हुआ है कि कोरोना के बाद सत्र नियमित नहीं है, मतलब जो सेशन है वो लेट चल रहा है, वो चीज़ के बारे में यहाँ बताया गया है। और भी है यहाँ पे आप देख सकते हैं, देखिए क्या लिखा हुआ है, तीस अप्रैल को अभिभावकों की मौजूदगी में विद्यार्थियों को दिया जाएगा रिपोर्ट कार्ड। मतलब कि उनतीस अप्रैल तक जो वन से सेवन तक का बात कर रहे हैं हम यहाँ पे, कि उनतीस अप्रैल को जो पोर्टल पे जारी होगा तो फिर उसके बाद 30 अप्रैल को अभिभावकों के मौजूदगी में, मतलब कि पेरेंट्स के आने पर ही, पेरेंट्स के आने पर ही वो रिपोर्ट कार्ड इनको देंगे, ठीक है। तो ये वन से सेवन तक। बाकी आप लोग को पता है क्लास टेंथ का तो पंद्रह से बीस अप्रैल के बीच में आप लोग का कभी भी रिजल्ट आ सकता है, तो आप लोग टेंशन मत लो। और उसके बाद इधर किस ये ट्वेल्व का, ट्वेल्व का जो है ये तीस अप्रैल तक, ठीक है, तीस अप्रैल तक कंप्लीट हो जाएगा। और बाकी फिर फर्स्ट वीक में तीस ट्वेल्थ का आर्ट्स का आ जाएगा। उसके बाद सेकेंड वीक या थर्ड वीक तक हंड्रेड परसेंट नाइन क्लास और अलेवेंथ क्लास का जो है रिजल्ट जारी हो जाएगा, उसका रिपोर्ट कार्ड जारी हो जाएगा। उसके बाद ठीक है एट का बच जाएगा, उसी के बीच में एट नाइन एलेवन जो है साथ साथ में लगभग एक दो दिन के अंतर में या फिर उसी दिन जारी हो जाएगा, ठीक है। तो रिजल्ट का आप लोग वेट ना करो, अगले सेशन की अगले पढ़ाई करो, ठीक है, जो 2025 में एग्जाम देने वाले हो, ठीक है। अगर नाइन्थ वाले जो टेंथ में गए होंगे या टेंथ वाले अलेवेंथ में गए होंगे या फिर एट वाले नाइन्थ में गए होंगे, ठीक है, तो उन वो सारी तैयारी आप लोग अभी से लग जाओ, ठीक है, अभी से करना स्टार्ट कर दो, ठीक है। चूँकि आप लोग पता है जब एक महीना दो महीना बचता है ना उसके बाद आप लोग तैयारी करते हो और बहुत ज़्यादा टेंशन में आ जाते हो, प्रेशर में आ जाते हो कि क्या होगा अब, क्या होगा, कैसे पढ़ना है, क्या पढ़ना है, ठीक है। लेकिन अभी से अगर पढ़ोगे, देखिए हम ज़्यादा नहीं, बस अगर आप बोलते हैं, ठीक है, सेल्फ स्टडी मात्र एक एक घंटा अगर घर में कर दोगे ना तो बहुत हो जाएगा, बहुत बता रहे बहुत हो जाएगा। लेकिन हम लोग क्या करते हैं स्टार्टिंग में, शुरू में, शुरू में क्या करते हैं, बस पढ़ेंगे, डेली पढ़ते हैं लगभग पंद्रह से बीस दिन, जब तक बुक जो होता है ना, बुक जब हम लोग को नया नया मिलता है और कॉपी नया नया मिलता है तो एक दो चैप्टर का नोट्स एकदम पूरा कंप्लीट बनाते हैं, ठीक है, पढ़ते भी एकदम बहुत भयानक तरीके से। लेकिन उसके बाद कोई भी बीच में एक फेस्टिवल आ जाता है, कोई त्यौहार आ जाता है, उसके बाद जो भटकते हैं ना, डायरेक्ट गर्मी छुट्टी सब पार उर करते एकदम डायरेक्ट वहाँ पहुँच जाते हैं अक्टूबर नवंबर में, ठीक है। उसके बाद याद आता है कि एग्ज़ाम है, एग्ज़ाम है, पढ़ना पड़ेगा। तो क्यों ना अभी से पढ़े आप, क्यों ना अभी से पढ़े, मात्र एक एक घंटा पढ़ो घर घर में सेल्फ स्टडी, बाकी स्कूल तो जाते ही हो, ठीक है। सेल्फ स्टडी एक एक घंटा भी पढ़ लोगे ना बहुत हो जाएगा, बता रहे हैं बहुत हो जाएगा, ठीक है। क्या आप अपने अपने दिल से पूछो, ठीक है, अपने अंदर से पूछो, क्या एक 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 घंटा आप जो पिछले बार जो संकल्प लिए थे, ठीक है, क्या क्या पढ़े थे एक एक घंटा? पूरा साल भर कम बात करें, पढ़े थे? नहीं पढ़े थे। बस जब एग्ज़ाम आया था तब से पढ़ना स्टार्ट किए थे और उस समय प्रेशर बना करके और एक दो महीना मेहनत किए, ठीक है। लेकिन जब स्टार्टिंग से पढ़ोगे ना तो उसका एक अलग मज़ा है, ठीक है। आपका नॉलेज भी बढ़ेगा, ठीक है। ऐसा नहीं सिर्फ एग्ज़ाम पास करना है, आपको नॉलेज भी गेन करना है। क्यों? क्योंकि नॉलेज जो है ना आपको आगे काम आएगा, ठीक है। आगे जो कंपटीशन के एग्ज़ाम है वहाँ पे काम आएगा, ठीक है, आपके डेली लाइफ में काम आएगा। तो नॉलेज कभी ख़त्म नहीं होता, नॉलेज आपको जितना से ज़्यादा लेंगे वो बेस्ट होगा। इसलिए आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा पढ़िए, ठीक है, हर एक पॉइंट को पढ़िए। देखिए जो कंपटीशन एग्जाम में होता है ना वो सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक के एन सी ई आर टी पे पूरा बेस रहता है, ठीक है, उसी के अंदर से पूछता है, ठीक है। जो आप लोग अभी छोटा-छोटा जो आप लोग के बुक में जो छोटा-छोटा कॉमिक टाइप से बना होता है या छोटा-छोटा पॉइंट लिखा हुआ रहता है नीचे में, हम लोग उसको इग्नोर कर देते हैं कि एग्जाम में नहीं आता है, और वही चीज़ क्या है ना जाके आगे जो कंपटीशन में आता है। इसलिए आप लोग पॉइंट बाय एकदम लाइन बाय लाइन पढ़ो बढ़िया से, ठीक है। हिस्ट्री, ज्योग्राफी, मैथ, साइंस, सारा चीज़ एकदम लाइन बाय लाइन पढ़ो, अच्छे से पढ़ो, ठीक है। ऐसा नहीं सिर्फ एग्ज़ाम पास करना, आपको पढ़ना है, अगर अच्छा करना है, ठीक है। अगर जीवन में कुछ करना पड़ेगा ना, जीवन में अगर कुछ करना है तो आपको मेहनत एकदम तप तप के करना होगा। बोलते ना तन मन धन सब सारा चीज़ लगा दो और स्टार्ट कर दो पढ़ाई अभी से, ठीक है। बाकी आप लोग अगर नाइन्थ वाले टेंथ में गए होंगे उनके लिए तो पता ही है हमारा चल रहा है क्लास, ठीक है, एप्लीकेशन पे। बाकी एट वाले जो नाइन में गए हैं, अभी बहुत सारा वीडियो जो है ना हमारा यूट्यूब पे पड़ा हुआ है, नाइन्थ का वीडियो जो कि ऑब्जेक्टिव है, सब्जेक्टिव है, तो वहाँ से भी आप लोग पढ़ सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। टेंथ वाले जो एलेवेंथ में गए गए हैं वो भी देख सकते हैं, उनके लिए भी बहुत जल्द वीडियो आ रहा है, ठीक है। तो बाकी फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। और भी अगर इस तरीके का अपडेट चाहते हैं हमसे, ठीक है, तो हमारे चैनल को अभी जल्दी से सब्सक्राइब कर लेंगे, ठीक है, और लाइक कर देंगे और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देंगे ताकि सभी लोगों को पता चल जाए कि क्लासेस कब स्टार्ट हो रही है, ठीक है, स्कूलों में, ठीक है, कब से स्टार्ट हो रही है और हमें कब से पढ़ना है और कब तक पढ़ना है, सारा उन लोग को भी थोड़ा सा एक मोटिवेशन मिल जाए। चलिए फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.